Hello guys, welcome back to my channel. अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे Red कलर का सब्सक्राइब बटन दे रहा है, जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो अच्छी लगती है तो please give me one like and बहुत अच्छी लगती है तो आप फ्रेंड के साथ सोशल मीडिया पे या फिर अपने रिलेटिव के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी।
तो गाइस डीआईवाई स्टार्ट करने से पहले मैं ये फोर lipstic शेड्स का रिव्यू करने वाली हूँ। क्विक रिव्यू होगा जो मुझे भेजा है Purplle डॉट कॉम ने, मैंने इसे बाई नहीं किया है। और ये Purplle ब्रांड की तरफ से ये फोर लिपस्टिक्स है जो lip crayon मैट ही है लिपस्टिक्स। तो इन ये इस इनका इस तरह का पैकेजिंग है जो Purplle ब्रांड की lipstic है, ये सिंपल सा पैकेजिंग है इनका। और जो lipstic शेड्स हैं वो इस तरह के स्टिक्स में हैं, आपको स्टिक्स में मिलेंगे। और मैंने इसको यूज़ किया है, काफ़ी क्रीमी फार्मूला है, थोड़ा सा लगाने पे काफ़ी अच्छी कवरेज देता है, बहुत अच्छा। एक ही स्ट्रोक में आपको बार बार अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होगी, एक ही स्ट्रोक में अच्छा खासा आपको प्रोडक्ट मिल जाता है, बार बार प्रोडक्ट लेने की आपको ज़रूरत नहीं होगी इसमें। तो यहाँ पे मेरे पास फोर शेड्स टोटल हैं जो मैं आपको स्वैच करके अपने हाथ पे दिखाऊंगी। तो पहला मैंने यहाँ पे जो Red मुझे मिली है उसको मैंने स्वैच किया है और ये सेकंड वाली क्रेयॉन है स्टिक, इसको मैं स्वैच कर देती हूँ। देखिए एक बार के स्ट्रोक में कितना अच्छा कवरेज आपको दे रहा है। एक ही बार के अप्लाई में आपको समझ में आ जाएगा कि lipstic काफ़ी क्रीमी है और बहुत ही अच्छी है। तो ये चारों शेड्स मैंने यहाँ पे लगा दिए हैं। तो मैंने जल्दी से शेड्स बता देती हूँ कि कौन कौन सा शेड्स मुझे मिला हुआ है। तो चारों पहले आप देख लें अच्छे से कि ये शेड्स हैं। तो फर्स्ट जो शेड मैं दिखा रही हूँ वो शेड नंबर टू है जो हाथ पे मैंने अप्लाई कर रखा है। सेकंड जो Red वाला शेड है वो शेड नंबर वन है, ये वाली स्टिक। थर्ड वाली जो है पीच कलर पे थोड़ा है और वो है शेड नंबर थ्री। और लास्ट में मैंने शेड नंबर फोर अप्लाई किया है जो शेड मुझे काफ़ी पसंद आया है। तो चारों शेड को मैंने स्वैच करके अपने हाथों पर दिखा दिया है। आ, किसी भी आ, कलर है आपका, कोई भी कलर है, बहुत ही अच्छी लगेगी। लिंक सारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ मैं, वहाँ से चेक ज़रूर कर लीजिएगा, काफ़ी अच्छे डिस्काउंट मिल जाएंगे आपको, तो वहाँ पे एक बार चेक ज़रूर करिएगा। तो गाइज़ आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, कई बार लोगों ने रिक्वेस्ट की थी, बहुत बार रिक्वेस्ट की थी मुझसे कि आप मुझे Saari cover बताइए। तो Saari cover एक सिंपल सा Saari cover है, ये मैं बता रही हूँ, जो बिल्कुल आप जीरो कॉस्ट पे बनाने वाली हो, कोई कॉस्ट इस पर आप मेरा नहीं लगा हुआ है, तो आपका भी डेफिनेटली नहीं लगेगा। तो यहाँ पे इस तरह का Saari cover है जो पुराने कपड़े से बना सकते हैं आप। और यहाँ पे थोड़ी सी पुरानी लेस लगाई है और एक मैंने हैंगर का यूज़ किया है। तो ये टू इन वन काम करेगा आपको। आप चाहो तो इसको हैंग भी कर सकते हैं, आप चाहो तो इसको कवर्ड में अपने आ, इस तरह से अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग आप उसको सेट भी कर सकते हैं कपड़ों के साथ। और इस तरह से मैंने इसको बना कर रखा हुआ है, तो थोड़ी सी डेकोरेट मैंने किया है इसको। तो पूरा मैं अभी इसको शूट कर दे रही हूँ ताकि आपको देख लो कि किस तरह से ये बना हुआ है। तब फिर मैं इसकी पूरी डिटेल आपको वीडियो स्टार्ट करती हूँ।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिएगा ज़रूर और शेयर एंड कमेंट तो ऑफकोर्स आपको करना ही करना है। तो लेट्स स्टार्ट। तो यहाँ पे आप पुराने कपड़े का यूज़ कर सकते हैं और या फिर नए कपड़े का भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ इस तरह के Shopping bag जो मिलते हैं उसका आप यूज़ कर सकते हैं। कोई कोई Shopping bag का मटेरियल बहुत अच्छा होता है तो वो वाला देखकर आपको सोच लेना है कि कौन सा मटेरियल अच्छा है। जैसे ये देखिए, ये मैंने निकाला था तो थोड़े से में ये ख़राब हो जाता है फ़ौरन, बहुत ही पतला वाला कपड़ा होता है Shopping bag का। तो इस तरह के bags आप ले सकते हैं, थोड़ा मजबूत वाला। और मैंने दो पीस कपड़े ले रखे हैं, इन दोनों को हम कट करके अलग कर देंगे। और Shopping bag और कपड़ा जो है, जो दोनों का मेज़रमेंट एक जैसा होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं लंबाई और चौड़ाई दिखा रही हूँ, तो पंद्रह इंच मैंने लंबाई ले रखी है और चौड़ाई अट्ठारह इंच ले रखी है मैंने। ये आपके अकॉर्डिंग है कि आपको कितना बड़ा रखना है। और कपड़े का दो पार्ट हमें रखना है, साथ ही हमें ये बैग चाहिए होगा। तो इसकी भी कटिंग कर दी है मैंने उसी कपड़े के अकॉर्डिंग। और इसको हम बीच में रखेंगे और ऊपर कपड़ा रख के फिर इसकी हम स्टिचिंग कर देंगे। तो ये देखिए, कपड़े को ऊपर नीचे रख के बीच में मैंने बैग को रख के इसकी स्टिचिंग कर दी है। साथ ही साथ यहाँ पर थोड़ा सा कपड़ा अलग से मैं ले रही हूँ। आप चाहो तो एक साथ कपड़े में ही इसको कट कर सकते हैं, लेकिन मेज़रमेंट समझने के लिए मैंने इसको अलग से कट किया है। तो यहाँ पे देखिए, इस तरह का एक डिज़ाइन, ये डिज़ाइनर ज़रूरी नहीं कि आप इसको डिज़ाइन बनाएं, आप चाहो तो सिंपल सिंपल लंबा सा पतला कपड़ा काट सकते हो। मैंने बस इसको डिज़ाइन रखने के लिए इस तरह से काटा है। एक बराबर है लेकिन डबल कपड़ा है, आप देख सकते हैं। और इसकी हम स्टिचिंग कर देंगे ऊपर से डबल कपड़े को और इसमें अटैच करना है हमें। और साथ साथ में ये इस तरह के प्लास्टिक मिल जाते हैं मार्केट में, फ्लेम प्लास्टिक बोलते हैं इसको, अक्सर बच्चों के बुक्स वगैरह पे चढ़ाने के लिए भी आते हैं। और ऐसी जहाँ दुकान में लगी होती है, आपने वहाँ भी देखा होगा कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी में ये वाली प्लास्टिक मिल जाती है, तो वो वाला भी आप ले सकते हैं। सिलाई उधड़ती नहीं है इससे। तो इस प्लास्टिक को मैंने इसी के बराबर कट कर रखा है और साथ में थोड़ा सा मैंने गोटे से इसको, पतले गोटे से मैंने इसको डेकोरेट कर दिया है। तो देखिए, कुछ ज़्यादा नहीं किया, एक स्केल से बस इसको लाइनिंग आप खींच लीजिए पहले और फिर उसी पे चलाइए, क्योंकि मशीन पे जब ये प्लास्टिक चलती है तो पता नहीं चलता है कि आपकी सिलाई किधर जा रही है। तो पहले लाइनिंग खींच लीजिए, उसके बाद से ड्रॉ करने के बाद करिए। तो मैंने प्लास्टिक यहाँ ज्वाइन कर दिया है और ऊपर जो मैंने कटिंग करके आपको दिखाया था वो कपड़ा भी मैंने यहाँ पे ज्वाइन कर दिया है। बहुत ही आसान सा अभी तक हम लोगों ने सिलाई करी है, जो भी की है। अभी यहाँ पे चौड़ी थोड़ी सी मेरे पास गोटा पट्टी है, तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो यहाँ पे कंट्रास्ट कपड़े का भी यूज़ कर सकते हैं। हम इसकी जो है पाइपिंग लगाएंगे और पाइपिंग जो है आगे पीछे दोनों साइड में लगा लेंगे, जिससे हमारी सिलाई साइड की छिप जाएगी। तो ये सारे में करना है हमें, पूरे में। तो और फिर ये बीच में जो ऊपर वाला हमने लगाया है कपड़ा उस पर भी मैं लगा दूँगी इसको। तो ये फटाफट मैं कर लेती हूँ अपने से। तो ये देखिए साइड्स में मैंने लगाई है और ऊपर का जो कपड़ा था उस पर भी मैंने लगाई है, देखिए। तो यहाँ तक तो कर लिया हमने और ये बिल्कुल सिंपल था, आपने देखा। अब हमें थोड़ी सी गोटा पट्टी और लेनी है और एक हैंगर का इस्तेमाल हम कर रहे हैं, चूँकि मैंने जैसा पहले भी कहा ये टू इन वन बनेगा, तो इसीलिए हम एक हैंगर का इस्तेमाल करेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो बिना हैंगर के बना सकते हैं। तीन जगह मार्क किया है मैंने और इस गोटा पट्टी को यहाँ पे इस तरह से लगाना है, लेकिन इसमें हैंगर भी इंक्लूड रखना है। बीच में लगा के हमें स्टिचिंग करनी है। गोटा पट्टी के अलावा आप कपड़े का भी यूज़ कर सकते हैं, पतले कपड़े को सिल के उस पर लगा सकते हैं। तो ये देखिए एकदम बीचों बीच में हमें इसको सेट करना है, इस ध्यान रखिएगा हैंगर को। और यहाँ मैं वेलक्रो का यूज़ कर रही हूँ, तो वेलक्रो आप ले लें और पतला पतला उसको कट कर लें तो और भी पतला लगेगा। तो मैं थोड़ा और पतला कट करूँगी इसको। ये देखिए, तो यहाँ पे दो पीसेस वेलक्रो हमने कट किए हैं और दोनों साइड में हमने इसको या तो चिपका दें या फिर आ, उसको आप उससे स्टिच भी कर सकते हैं और चिपका दीजिए पॉलीथीन वाली जगह पे, पैकेट वाली जगह पे। और यहाँ पे एक चौड़ा गोटा मैंने ले रखा है जिसको मैं रनिंग स्टिच कर रही हूँ। तो पूरा लंबाई में इसको रनिंग स्टिच करना है। देखिए कॉर्नर से मैंने स्टिच कर रही हूँ, देखिए ये इस तरह से हो जाएगा। और फिर इसको पूरा खींच देना है धागे को, ये फ्लावर का शेप लेता जाएगा। जितना खींचेंगे धागा मजबूती से खींचना है, लेकिन टूटना टूटना नहीं चाहिए धागा। और एक दो उसी में आप सिलाइयाँ लगा दो ताकि ये फिक्स हो जाए हमारा धागा। और ये साइड में हम यहाँ पे इसको फिक्स कर देंगे। तो ये देखिए ये कुछ इस तरह से बन के रेडी हो गया है। और ये मेरी साड़ी आ गई है जो मैं इसको अंदर रखने वाली हूँ। ये देखिए ये साड़ी बहुत अच्छे से इसमें अंदर हो गई है। और ये बन के हमारा आज का ट्यूटोरियल जो है कंप्लीट हो गया है। बहुत से लोगों ने इसकी रिक्वेस्ट की थी। इसको दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। हैंगर को मोड़ के आप अलमारी में अपने कपड़ों के साथ इस तरह से रख सकते हैं, या फिर अलमारी में आप रॉड पे टांगना चाहें तो इस तरह से टांग भी सकते हैं। दोनों तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगती है तो आपको करना है रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दबा देना है, लाइक का बटन दबा देना है, कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। lipstick शेड पे ज़रूर क्लिक करिएगा और बाई करिए ना करिए, क्लिक ज़रूर करिएगा। Thank you, bye bye.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like Nothing's ever broken, and I pretend that we are dancing like the nights are never ending.